दिल्ली के कथित शराब घोटाले को लेकर अरविंद केजरीवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री को तीसरी बार ईडी का समन आया, लेकिन वो नहीं पहुँचे। अब इसी को लेकर कई सारे सवाल हैं, एक आम जनता के मन में कई सारे सवाल हैं। उन्हीं पाँच सवालों का जवाब आज अनुराधा हमें देंगी, समझाएँगी, दिल्ली तक कवर करती हैं, बताएँगी। सबसे पहला सवाल देख लीजिए क्या है, केजरीवाल को पेशी से आखिर परहेज क्यों है? ये दिल्ली वालों के और देश के मन में भी यही सवाल है अनुराधा।
देखिए निधि, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को तीन बार ईडी ने समन किया कथित शराब घोटाले मामले में पूछताछ के लिए और तीनों ही बार अरविंद केजरीवाल नहीं गए।
हम्म जी।
तो जाहिर है ये सवाल सबके जहन में आएगा कि आखिर उनको पेशी से परहेज क्यों है।
जी।
परहेज के पीछे के अगर कारण गिनाए तो कई कारण यहाँ पर आम आदमी पार्टी की ओर से गिनाए गए हैं। उनकी तरफ से सबसे पहले ये कहा गया कि ये जो समन्स हैं ये इलीगल हैं, ये गैर कानूनी है, ये राजनीति से प्रेरित हैं, इनके पीछे मंशा अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करने की है।
जी। हम्म।
अगर मैं आज की बात करूं तो आज जब उन्हें जाना था ईडी के दफ्तर में पेश होने के लिए, तब उनकी तरफ से जवाब ईडी को दे दिया गया है।
हम्म।
अरविंद केजरीवाल ने चिट्ठी लिखी है ईडी को और उन्होंने अपनी चिट्ठी में ये कहा है कि पहले भी दो आपने समन भेजे थे और उन समन्स को लेकर मैंने कुछ आपत्तियां की थी और उस पर आपसे जवाब मांगा था, लेकिन आपने मुझे वो जवाब नहीं दिया है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
उसकी वजह से इन समन्स को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं, संदेह खड़े हो रहे हैं और मैं जांच में पूरी सहयोग करने के लिए तैयार हूं, लेकिन आपको मेरे सवालों का जवाब देना होगा।
हम्म। हम्म।
आप सवालों का जवाब नहीं दे रहे, इस वजह से आपकी जांच को लेकर कई सवाल खड़े होते हैं, पारदर्शिता की कमी नजर आती है।
हम्म।
और ऐसा नहीं है कि पहली बार किसी ने आपके समन पर जवाब मांगा हो, स्पष्टीकरण मांगा हो, पहले भी ऐसा हुआ है, लेकिन आपने जवाब अभी तक नहीं दिया है।
हम्म। हम्म।
मैं इंतजार करूंगा, अगर आपकी तरफ से कोई सवालों की लिस्ट है तो आप वो भेज सकते हैं। हाँ, लेकिन पेश नहीं हो रहे हैं।
हम्म।
पेश नहीं होने के पीछे सिर्फ यही कह रहे हैं इलीगल है, ये गैरकानूनी है। और पहले के समन्स में तो वो ये कह चुके हैं कि विड्रॉ कीजिए आप ये समन्स को।
हम्म।
तो अरविंद केजरीवाल की ओर से यही कहा जा रहा है। अब यही बात है कि वो पेशी से परहेज की जो बात है वो इसके पीछे लॉजिक ये दे रहे हैं कि आपने जो समन्स भेजे हैं आपने किस हैसियत से भेजे हैं।
हम्म। हम्म। जी।
मुख्यमंत्री के तौर पर आपने दिल्ली के, एक तो मैं मुख्यमंत्री हूं, उस पद पर बैठा हुआ हूं, संवैधानिक पद है, उस हैसियत से मुझे बुलाया है।
हम्म।
आम आदमी पार्टी का राष्ट्रीय संयोजक हूं, उसकी हैसियत से बुलाया है। आपने सस्पेक्ट की हैसियत से बुलाया है, आपने विटनेस की हैसियत से बुलाया है, आपने किस हैसियत से मुझे बुलाया है, आप ये तो मुझे बताइए।
हम्म। हम्म।
तो ये तमाम सवाल उनकी तरफ से पूछे जा रहे हैं और इसी वजह से उनकी तरफ से जो लीगल टीम है उनकी एडवाइस वो फॉलो कर रहे हैं और यही वजह है कि अरविंद केजरीवाल एक बार फिर से तीसरे नोटिस के बावजूद भी पेश नहीं हुए हैं।
हम्म।
हालांकि जो पेशी से परहेज वाली बात है निधि, इसमें मैं एक चीज ऐड करना चाहूंगी कि ये ईडी के नोटिस पर तो अरविंद केजरीवाल नहीं जा रहे हैं, लेकिन जब सीबीआई की ओर से उन्हें समन किया गया था तब वो गए थे।
हम्म। जी। हम्म।
एक ही बार उनको बुलाया सीबीआई ने और वो गए और सोलह अप्रैल का वो दिन था जब सीबीआई की जांच में वो शामिल हुए थे, सीबीआई हेडक्वार्टर गए थे, वहां पर कई घंटे लंबी पूछताछ उनसे चली और उसके बाद वो वहां से बाहर निकले, आके मीडिया के साथ उन्होंने इंटरेक्ट किया और बताया कि काफी सारे सवाल पूछे गए और उन्होंने जवाब दिया, काफी अच्छा बिहेवियर ऑफिशियल्स करा।
जी। हम्म। हम्म जी। हम्म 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 हम्म
लेकिन हाँ, सीबीआई की समन पर तो पहुंच गए थे, लेकिन ईडी से मैं कह सकती हूँ कि हाँ, फिलहाल तो परहेज कर रहे हैं।
जी, और इसी के साथ हम दूसरे सवाल की तरफ बढ़ेंगे। अब लोगों के मन में सवाल आ जाता है कि बाहर जो जवाब दिया जा रहा है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की जा रही है, वो तो एक कहानी है, लेकिन इसके क्या कोई दूसरी कहानी भी है, क्या कोई अंदर की बात भी है?
हम्म।
इसीलिए लोग ये सवाल फिर पूछते हैं कि क्या केजरीवाल ईडी को ही चेकमेट करने की तैयारी में है? कई लोगों को मैंने कहते सुना कि आ, क्या केजरीवाल ये चाहते हैं कि ईडी उनके दरवाजे पे दस्तक देने आए?
हम्म देखिए, ये तैयारी तो कुछ ऐसी लग रही है कि ईडी को चेकमेट अरविंद केजरीवाल करना चाह रहे हैं, क्योंकि जब तीसरे नोटिस के बावजूद वो नहीं गए हैं, ईडी की तरफ से उनको बार बार समन किया गया।
हम्म। जी।
पहली बार उन्हें 30 अक्टूबर को ईडी की तरफ से पहला नोटिस आया था और उन्हें 2 नवंबर को बुलाया गया था, नहीं गए।
हम्म हम्म।
उन्होंने कहा कि अभी असेंबली इलेक्शंस चल रहे हैं पांच राज्यों में, प्रचार के लिए उन्हें जाना है, और उन्होंने सवाल खड़े किए और ये कहा कि गैर कानूनी नोटिस है, विड्रॉ कीजिए आप इसे, ये जो समन है ये राजनीति से प्रेरित है, ये समन आपका मेरे तक पहुंचने से पहले लीक हो जाता है, इस तरह के उन्होंने यहाँ पर सवाल खड़े किए।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरा समन आया उनको दिसंबर के महीने में, अट्ठारह दिसंबर को ईडी की ओर से दूसरा समन इशू किया गया और उन्हें इक्कीस दिसंबर को बुलाया गया।
जी। हम्म।
अरविंद केजरीवाल ने उस वक्त ये कहा कि मैं विपासना के लिए जा रहा हूँ, पहले ही जानकारी दे दी गई थी और मेरे कुछ सवाल हैं, आप उनका जवाब दीजिए, ये इलीगल नोटिस है और मैं मेरा जो प्लान था विपासना में जाने का वो पहले से ही था और उसके बारे में जानकारी दी गई थी।
हम्म। हम्म।
तो अरविंद केजरीवाल विपासना के लिए चले गए, दूसरे नोटिस पर भी नहीं गए। तीसरा समन जो है वो ईडी ने अगले ही दिन दिया 22 दिसंबर को, और उन्हें बुलाया गया आज यानी कि 3 जनवरी को, नहीं गए।
जी। जी।
अब ये लग रहा है कि अब ईडी के पास जो ऑप्शंस हैं उसमें ये ऑप्शन ईडी के पास है कि वो सीधा कोर्ट का रुख करे और अरविंद केजरीवाल के खिलाफ वारंट भी ले सकती है, आ, उनके खिलाफ रेड भी कर सकती है, उनके घर जा सकती है।
हम्म। हम्म।
तो क्या इस तरह का एक पॉलिटिकल ड्रामा भी देखने के लिए मिल सकता है?
हम्म। हम्म।
ये भी कई तरह की बातें जो हैं वो निकल कर आ रही हैं, क्योंकि हमने ये देखा है संजय सिंह के साथ होते हुए, संजय सिंह के घर पर ईडी ने रेड की थी, चार अक्टूबर का वो दिन था, एक लंबी रेड चली थी और उसके बाद ईडी ने संजय सिंह को उनके घर से अरेस्ट किया था।
हम्म। बिल्कुल। जी। हम्म।
अब ये भी आशंका है कि ऐसा भी हो सकता है अरविंद केजरीवाल के साथ। हालांकि अरविंद केजरीवाल दिल्ली के मुख्यमंत्री है तो एक बड़ा प्रोटोकॉल भी है, लेकिन फिलहाल ईडी अगला क्या कदम उठाती है ये भी देखना है कि ईडी का अगला मूव क्या होगा और ईडी के अगले मूव पर अरविंद केजरीवाल किस तरीके से तैयार होंगे।
बिल्कुल। जी, और एक इसी से जुड़ा सवाल एक छोटा सा ये कि क्या अरविंद केजरीवाल की तरफ से अगला मूव अब क्या हो सकता है? मान लीजिए कल को एक और समन जो है वो उनके दरवाजे पर आ जाए, अरविंद केजरीवाल अगर चूज करते हैं कि उसमें भी वो अपीयर ना हो या हो, क्या उनका मूव अगला हो सकता है?
हम्म। अभी फिलहाल अगर हम अभी तक का सिनेरियो देखें तो यही प्रेडिक्ट किया जा सकता है कि अगर एक और सम्मन आता है तो हो सकता है कि अरविंद केजरीवाल उस सम्मन पर भी ना जाए, क्योंकि अभी तक तीन पर नहीं गए हैं तो चौथे पर जाएंगे इस बात को कहा नहीं जा सकता।
हम्म।
यही लग रहा है कि जब, क्योंकि वो ये कह रहे हैं बार बार कि ये इलीगल है, जब वो नोटिस को इलीगल करार दे रहे हैं तो लगता नहीं है कि अगला नोटिस भी आएगा तो जाएँगे।
जी। जी। हम्म।
बाकी जो उनकी टीम है, यानी कि उनकी पार्टी है, उनकी पार्टी के नेताओं का ये कहना है कि जो उनके पास लीगल टीम है वो फिलहाल उनको एडवाइस कर रही है, वो देख रही है पूरे मैटर को, और जैसे भी वो सलाह देंगे वैसे वो अरविंद केजरीवाल कॉल लेंगे।
जी। हम्म। हम्म। और कोई चिट्ठी भी आज ही की तारीख में लिखी है अरविंद केजरीवाल ने ईडी को, उसके बारे में बताइए।
देखिए, अरविंद केजरीवाल ने जवाब दे दिया है ईडी को, और मैंने पहले मेंशन भी किया था ये बात कि जो ईडी को जवाब दिया है उसमें अरविंद केजरीवाल ने वो तमाम बातें कही हैं कि आपको जो पहले दो नोटिस आपने इशू किए थे तब मैंने जो आपत्तियां दर्ज कराई थी उन आपत्तियों पर आपकी तरफ से कोई रिप्लाई नहीं आया, वैसे ही मिलता जुलता आपने तीसरा नोटिस मुझे थमा दिया, मेरे सवालों के जवाब नहीं दिए गए, आपकी जांच को लेकर सवाल खड़े होते हैं, नीयत को लेकर सवाल खड़े होते हैं, पारदर्शिता की कमी नजर आती है, आपके पास सवालों की कोई लिस्ट है तो भेज दीजिए, मेरे पास अभी कई सारे काम है जिसमें बिजी हूँ, जैसे अभी राज्यसभा का चुनाव होने वाला है तो उसमें बिजी है, फिर 26 जनवरी की तैयारियों को लेकर उन्होंने कहा कि मैं उसमें हिस्सा ले रहा हूँ, तो अगर आपके पास कोई क्वेश्चनर है तो आप वो मुझे भेज सकते हैं, मैं उसमें जांच में पूरा सहयोग करूंगा, लेकिन आपने जो मेरे को समन्स भेजे हैं उस पर जो मैंने आपत्तियां दर्ज कराई हैं उस पर आप जवाब दीजिए।
जी। हम्म हम्म हम्म। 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 जी। जी। हम्म। जी।
हम्म
और अगले सवाल की तरफ दीक्षा बढ़ेंगे। अनुराधा, अगला सवाल दिल्ली की जनता के मन में कई सारे सवाल हैं।
हम्म
सवाल ये भी कि अब सरकार कैसे चलेगी अगर Arvind Kejriwal, if and but के साथ ये सवाल हम पूछ रहे हैं, सरकार कैसे चलेगी दिल्ली की अगर अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हो गए तो?
हम्म हम्म
ये पिछले ट्रेंड देखकर हम कह रहे हैं।
हम्म देखिए ये सवाल जो है, ये सवाल तो खुद आम आदमी पार्टी भी कह रही थी कि अगर अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हो जाते हैं तो कैसे सरकार चलेगी।
बिल्कुल, और केजरीवाल खुद कह चुके हैं।
इसके लिए वो बकायदा लोगों के बीच जा रहे हैं, लोगों से राय ले रहे हैं, लोगों के पास जाकर पूछ रहे हैं कि अगर अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया जाता है तो फिर बताइए, आप बताइए कैसे सरकार चलाएं, कि अरविंद केजरीवाल जेल से सरकार चलाएं या अरविंद केजरीवाल इस्तीफा दें।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो उसको लेकर तो वो जनता के बीच में सिग्नेचर कैंपेन चला ही रहे हैं, जिसमें जनता से पूछ रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल को इस्तीफा देना चाहिए या जेल से सरकार चलानी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब तक जो हमने उस पूरे कैंपेन को देखा है आम आदमी पार्टी के, उसको देखकर तो यही लगता है जो रिएक्शंस वो लेकर आए हैं कि आम आदमी पार्टी की तैयारी यही है कि अगर अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हो भी जाते हैं तो जेल से सरकार चलेगी।
हम्म। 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 कैसे चलेगी? मतलब एक आम जनता सोच रही होगी कि ये जेल से सरकार चलती कैसे, मतलब कैसे हो पाएगा?
हम्म देखिए ये आम आदमी पार्टी है और आम आदमी पार्टी आपको आपने अलग अलग अजूबे करते हुए भी देखा है। खुद आम आदमी पार्टी ऐसा कहती है कि देखिए 10 साल के भीतर नेशनल पार्टी बन गई है, दो दो स्टेट में सरकार चला रही है, पॉपुलैरिटी के मामले में अगर देखें तो ग्राफ जो है लगातार बढ़ता जा रहा है, तमाम जो देश के अंदर एग्जिस्टिंग पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको पछाड़ते हुए काफी आगे बढ़ गई है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
अरविंद केजरीवाल अभी इकतीस दिसंबर की जो उनकी बैठक हुई थी नेशनल एग्जीक्यूटिव और नेशनल काउंसिल की बैठक, उसमें वो खुद कह रहे थे कि हम नंबर तीन पर आ गए हैं, पॉलिटिकल पार्टीज में देश के भीतर।
हम्म।
तो ये इसलिए हुआ क्योंकि हमने लोगों की भलाई के लिए काम किया, लोगों ने वो एड्रेस किया, पॉपुलैरिटी बढ़ी।
जी।
तो अब जेल से सरकार चलाने की बात पर आती हूं मैं। जेल से सरकार चलाने की बात पर सौरभ भारद्वाज और आतिशी दोनों दिल्ली सरकार में मंत्री भी हैं, आम आदमी पार्टी के बड़े नेता हैं आज की तारीख में, क्योंकि आप जानती हैं कि मनीष सिसोदिया जेल में है, संजय सिंह जो आम आदमी पार्टी के बड़े नेता हैं वो भी जेल में है, सत्येंद्र जैन जो दिल्ली के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री वो भी फिलहाल मेडिकल ग्राउंड्स पर बेल पर हैं, उन्हें रेगुलर बेल अभी तक नहीं मिली है।
हम्म। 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 जी। जेल में। हम्म।
और अरविंद केजरीवाल जब जनता से ये पूछ रहे हैं कि बताइए कि इस्तीफा दूं या जेल से सरकार चलाऊं, और उसमें लोग भी कह रहे हैं कि आप आ, आप ही चलाइए सरकार, जेल से चलाइए।
हम्म। हम्म। जेल से सर जी।
अब उस पर सौरभ भारद्वाज और आतिशी ने कहा कि देखिए जेल से भी चल जाएगी सरकार, हम पहुंच जाएंगे फाइलें लेकर, हम देख लेंगे, अधिकारियों को बुला लेंगे। तो इस तरीके से तैयारी है आम आदमी पार्टी की।
हम्म। ठीक है, तो अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे। दीक्षा, अगला सवाल दर्शकों को दिखा दीजिए। दिल्ली के जो कथित शराब घोटाला है उसको लेकर हम चर्चा कर रहे हैं और अगला सवाल क्या है, देखिए 2024 के लिहाज से अब अगला सवाल आ गया है। क्या 2024 के पहले विपक्ष के खिलाफ साजिश हो रही है?
हम्म।
बहुत बड़े आरोप ना सिर्फ अरविंद केजरीवाल बल्कि अलग-अलग देश के हिस्सों में जो विपक्षी नेता हैं जिनके खिलाफ ईडी, सीबीआई या फिर और कोई अन्य केस चल रहे हैं, वो लगातार ये आरोप लगाते रहे हैं कि उनके खिलाफ साजिश चल रही है, कोट अनकोट।
हम्म।
तो क्या आपको लग रहा है कि क्या 2024 के पहले जो अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं साजिश हो रही है, वैसा कुछ हो रहा है क्या?
हम्म। देखिए, आरोप यही है विपक्ष का, और विपक्ष में भी अगर मैं टू बी वेरी स्पेसिफिक हो जाऊं तो इंडिया अलायंस जो कि विपक्ष की 28 राजनीतिक दलों का एक बड़ा समूह है, 2024 लोकसभा चुनाव के लिए ये अलायंस बना है जिसमें आम आदमी पार्टी शामिल है, शिवसेना उद्धव गुट शामिल है, उसके अंदर शरद पवार शामिल हैं, उसके अंदर ममता बनर्जी, अखिलेश यादव से लेकर लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार, तमाम बड़े नेता जो विपक्ष में हैं इस वक्त वो इस अलायंस में शामिल हैं।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म। तमाम, जी। हम्म।
और वो यही कह रहे हैं बार बार कि जितनी भी जांच चल रही है, जितनी भी एजेंसीज हैं, वो केंद्र सरकार के इशारे पर काम कर रही हैं और विपक्ष के नेताओं को चुन चुनकर टारगेट किया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
अभी हाल में हेमंत सोरेन की बात कर लेते हैं।
बिल्कुल।
झारखंड में हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री हैं। ये कहा जा रहा है कि उनके करीबियों के यहाँ रेड पड़ी है, ये कहा जा रहा है कि वो भी जेल जा सकते हैं, ये भी कहा जा रहा है कि अगर वो जेल जाते हैं तो उनकी पत्नी जो है वो पदभार संभाल सकती हैं।
जी, हालांकि उस बात का खंडन भी कल आ गया उनकी तरफ से, इस बात पर जो आप पत्नी के मुख्यमंत्री बनने की बात की उस पर खंडन आया।
हम्म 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 तो ये खबरें लगातार चल रही हैं।
जी। जी, जी।
उसके अलावा आप अगर अभी रिसेंटली असेंबली इलेक्शंस हुए, उस उस दौरान आपने देखा भूपेश बघेल पर क्या आरोप लगे, ईडी वहां पहुंच गई राजस्थान में।
हम्म। जी। जी।
जो अशोक गहलोत हैं उनके बेटे के पास ईडी पहुंच गई।
जी।
इसके अलावा ममता बनर्जी के भतीजे हैं, उनके रिलेटिव हैं अभिषेक बनर्जी, उनके उनको लगातार सम्मन्स आ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो कई नेताओं के खिलाफ जो है जांच तेज हुई है और यही वजह है कि बार-बार जो विपक्षी नेता हैं वो ये कह रहे हैं कि ये जो जांच है, ये जो एजेंसीज हैं, चाहे इनकम टैक्स हो गया या सीबीआई हो गई या ईडी हो गई, ये तमाम एजेंसी सिर्फ विपक्ष के नेताओं को ही क्यों चुन चुन कर बुला रही हैं।
जी। और इसीलिए शायद ममता बनर्जी आरोप लगाती है कि बीजेपी एक ऐसी वॉशिंग मशीन है, वो बार-बार कहती हैं, जिसमें कोई अगर पाला बदल देता है तो वो दाग जो है वो धुल जाते हैं।
हम्म।
ममता बनर्जी लगातार कहती रही।
ये ममता बनर्जी की बात नहीं है सिर्फ, बल्कि अगर आप आज की तारीख में किसी भी विपक्ष के नेता से पूछेंगे, मैं संजय राउत को सुन रही थी कुछ देर पहले, उनकी तरफ से भी यही बातें कही गई कि आप ये बताइए कि अरविंद केजरीवाल को तीसरा सम्मन भेज दिया है, उधर हेमंत सोरेन को सम्मन भेज रहे हैं, आ, उनके खिलाफ लगातार जांच चल रही है, विपक्ष के नेताओं को परेशान किया जा रहा है, लेकिन जिन जिन नेताओं पर खुद बीजेपी ने आरोप लगाए वो आरोप भी छूट गए।
जी। कई विपक्षी जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
ईडी और ईडी की तरफ से, सीबीआई की तरफ से उनके खिलाफ समन्स भेजे गए, उनके खिलाफ वारंट आ गए, उन सब के बावजूद उनके केस पर कोई आगे कार्रवाई नहीं हो रही है, क्योंकि अब वो बीजेपी का साथ जो है वो ले चुके हैं।
हम्म। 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 हम्म।
जैसे बीजेपी में शामिल हो जाते हैं वैसे ही उनके तमाम जो दाग हैं करप्शन के वो सब धुल जाते हैं। ये आरोप विपक्ष की ओर से बार-बार लगाया जाता है और ये जो सवाल भी था कि क्या विपक्ष के खिलाफ साजिश हो रही है 2024 के पहले, विपक्ष का तो यही कहना है कि ये 24 से पहले, लोकसभा चुनावों से पहले एक तरीके से ये दिखाने की कोशिश है कि भ्रष्टाचार में तमाम जो विपक्षी नेता हैं वो लिप्त हैं और ये आ, लोगों के बीच मैसेज देने की कोशिश की जा रही है कि ये भ्रष्टाचारी हैं, इनके साथ नहीं जाना है आपको।
हम्म। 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 हम्म।
इस तरीके से जो एक मैसेजिंग की बात है या आरोपों की बात है वो लगातार हो रही है।
हम्म।
और ये भी एक सवाल है कि विपक्ष के नेताओं पर तो लगातार शिकंजा जो है वो जांच एजेंसियां कसती हुई नजर आती हैं, लेकिन जिन नेताओं को लेकर खुद बीजेपी के बड़े नेताओं ने आरोप लगाए, वो नेता जब बीजेपी में शामिल हो जाते हैं तो फिर एजेंसीज आगे कार्रवाई नहीं करती हैं, ये भी विपक्ष कहती है।
हम्म। हम्म। जी। जी।
तो कहीं ना कहीं एक लॉजिक विपक्ष की तरफ से दिया जाता है, लेकिन फिर उसमें बात यह आती है कि अगर आपने कुछ नहीं किया, अगर आपने कोई करप्शन नहीं किया, कोई घोटाला नहीं किया, कोई भ्रष्टाचार नहीं किया, अगर जांच हो रही है तो जांच में आप लोग साफ होकर निकल के आइए।
जी। हम्म। हम्म।
इस तरह की भी बात जो है वो पलटवार करते हुए बीजेपी के नेता कहते हुए समझ में आते हैं।
जी, और इसी के साथ सबसे अगले सवाल की तरफ दीक्षा बढ़ेंगे, लेकिन टाइमिंग को लेकर लगातार सवाल होते रहे।
हम्म।
2024 चुनाव के पहले, विधानसभा चुनाव के दौरान जो है टाइमिंग ये कैसी है, इसको लेकर हमने बात की।
हम्म। हम्म।
अब अगला और आखिरी सवाल पर आ जाते हैं, इंडिया अलायंस में केजरीवाल के भविष्य पर क्या संकट मंडरा रहा है? ये सवाल इसलिए अनुराधा क्योंकि हम देख रहे हैं चौथी बैठक हाल में इंडिया गठबंधन की हुई, अरविंद केजरीवाल वहां पहुंचे और इतने एक्टिव थे कि वहाँ पर मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम का प्रपोजल दिया, फुल्ली एक्टिव इन्वॉल्व उस बैठक के अंदर।
हम्म। हम्म। हम्म।
साथ ही साथ सीट शेयरिंग को लेकर उनका बयान भी हाल में हमने देखा कि जितनी सीटें मिलेंगी दिल्ली में उन पर हम लड़ेंगे।
हम्म हम्म हम्म।
और इसी से जुड़ा सवाल यही है कि इंडिया अलायंस में क्या केजरीवाल के भविष्य पर अब संकट है, क्योंकि गिरफ्तारी का डर भी उन पर मंडरा रहा है।
देखिए, मुझे जहाँ तक मैंने अभी तक जितना स्टडी किया है, जितना कवर किया है, उसको देखते हुए तो ये नहीं लग रहा है कि अरविंद केजरीवाल की अगर वो गिरफ्तार भी हो जाते हैं तो इंडिया अलायंस में उन पर भविष्य पर कोई संकट आ सकता आ सकता है, उनके भविष्य पर कोई संकट आ सकता है।
हम्म। जी।
वो इसलिए क्योंकि ये अलायंस अब बन चुका है और अलायंस में पार्टी शामिल हुई है, कोई इकलौता नेता शामिल नहीं हुआ, आम आदमी पार्टी शामिल हुई है, सिर्फ अरविंद केजरीवाल शामिल नहीं हुए हैं।
बिल्कुल। जी।
तो पार्टियों को चुनाव लड़ना है और अरविंद केजरीवाल ने रिसेंटली कहा कि हमें जितनी भी सीटें मिलेंगी हमें उतनी सीटों पर लड़ना है और हमारा प्रयास जीत का होना चाहिए।
हम्म। मिली। हम्म। हम्म।
आ, सीट शेयरिंग को लेकर भी मैंने आज आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी के सांसद हैं संदीप पाठक, उनका स्टेटमेंट सुना और उन्होंने कहा कि बहुत जल्द जो है सीट शेयरिंग पर भी फैसला हो जाएगा।
हम्म। जी।
It means कि कम्युनिकेशन है पार्टी का अलायंस के साथ और यही वजह है कि अब जल्दी जल्दी से सीट शेयरिंग को लेकर बातें आगे बढ़ रही हैं।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो भविष्य पर मुझे नहीं लगता अरविंद केजरीवाल को लेकर कि इंडिया अलायंस में अरविंद केजरीवाल के भविष्य पर किसी तरह का कोई संकट है। चुनाव तो साथ में ही लड़ेंगे, ये अरविंद केजरीवाल खुद कह चुके हैं कि लोकसभा चुनाव 2024 का आम आदमी पार्टी इंडिया अलायंस में शामिल होकर लड़ेगी और ये अलायंस की जरूरत है तमाम दलों को, तभी ये अलायंस बना है।
हम्म। जी। जी, और ये सवाल इसलिए पूछा गया क्योंकि लोगों के मन में ये बात आई कि अरविंद केजरीवाल की अगर गिरफ्तारी हो जाती है, जैसा उनकी खुद की पार्टी भी जिस तरह की बातें कह रही है, जो चर्चा तेज है, तो अरविंद के, आपने जैसे कहा कि पार्टी शामिल है इंडिया अलायंस में, ना सिर्फ अरविंद केजरीवाल, तो उनके अगर वो जेल में रहते हैं या ऐसी कोई नौबत आती है, if and but के साथ हम कह रहे हैं, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता इंडिया गठबंधन में अरविंद केजरीवाल की पार्टी को कितनी सीटें मिलेंगी, कद कुछ कम हो जाएगा नहीं होगा, ऐसे कोई सवाल नहीं उठते।
हम्म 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 फिलहाल तो देखिए अभी क्योंकि कई सारे विपक्ष के नेता हैं जिनको समन्स आ चुके हैं, जो गिरफ्तार भी हुए हैं, संजय राउत रह के आए हैं जेल में वो, और सिर्फ अकेले वो नहीं है, कई ऐसे विपक्ष के नेता हैं जिन पर तलवार लटकी हुई है गिरफ्तारी की।
हम्म। जी। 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 हम्म।
तो ऐसे में मुझे फिलहाल नहीं लग रहा है कि कुछ ज्यादा फर्क पड़ेगा उससे, क्योंकि यहाँ पर पार्टी को जिम्मेदारी दी गई है, पार्टी चुनाव लड़ने जा रही है।
हम्म।
अरविंद केजरीवाल तो खुद तैयारी कर रहे हैं कि अगर गिरफ्तार हो जाते हैं तो सरकार कैसे चलानी है, चुनाव कैसे लड़ना है।
जी। हम्म। जी।
उन्होंने जो उनकी इकतीस दिसंबर की जो दो बड़ी बैठकें हुई, आम आदमी पार्टी की बारहवीं नेशनल काउंसिल की मीटिंग थी और एग्जीक्यूटिव नेशनल एग्जीक्यूटिव की मीटिंग थी, उसमें उन्होंने ये बात क्लियरली कही है कि हम चौबीस का चुनाव इंडिया अलायंस के साथ लड़ रहे हैं और इस चुनाव के बाद जो सबसे बड़ा चुनाव है, वो जो विधानसभा का चुनाव है, वो हमारे लिए हरियाणा का चुनाव है।
जी। हम्म।
हरियाणा में हम सरकार बनाने के इरादे से चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने अपने पार्टी के पदाधिकारियों को, नेताओं को, कार्यकर्ताओं को, वॉलंटियर्स को काम दे दिया है कि आपको संगठन मजबूत करना है, बिना संगठन के चुनाव नहीं लड़ा जा सकता और जीता तो बिल्कुल नहीं जा सकता।
हम्म। जी।
साफ तौर पर उन्होंने ये कह दिया है।
हम्म।
उन्होंने बताया है कि अगर जहां जिस राज्य में हम चुनाव नहीं लड़ रहे होंगे, यहाँ जहां हमें सीटें नहीं मिलेंगी, वहां पर जो वॉलंटियर्स हैं वो वहां पर जाकर मदद करेंगे जहां पर हम चुनाव लड़ रहे हैं।
जी। हम्म।
तो तैयारी वो कर रहे हैं।
हम्म।
इट मीन्स कि आप ये समझिए कि 24 के चुनाव को लेकर उनके दिमाग में पिक्चर बहुत क्लियर है।
जी, और उम्मीद करते हैं कि आपके भी मन में पिक्चर आज क्लियर हो गई होगी। दिल्ली की राजनीति को लेकर अरविंद केजरीवाल को जो समन आया वो क्यों नहीं पेश हुए, क्यों उन्होंने तीसरी बार समन समन जो है ईडी का अवॉइड किया, इसके बाद ईडी क्या कर सकती है, इंडिया अलायंस में आ, क्या उनका कद बढ़ेगा घटेगा, क्या उससे उनकी गिरफ्तारी अगर होती है क्या उस पर कोई फर्क पड़ता है या नहीं पड़ता है। ये एकदम लेमैन की भाषा में हमने आज समझने की कोशिश की अनुराधा से। अनुराधा, बहुत बहुत शुक्रिया News Tak पर जुड़ने के लिए।
शुक्रिया।
आपको जो भी आपका फीडबैक है आप जरूर कमेंट्स में लिखकर बताइए और ऐसे कई सवाल जो आपके मन में आते हैं वो भी हमें लिख भेजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।